Hello students, welcome to UPCISS O level M4 R5 series का लेक्चर नंबर 22 है और आज हम इस वीडियो में सिंपल LED blinking program बनाएंगे। हालांकि इसको हमने पिछले वीडियो में भी बनाया था, लेकिन हमने इसे ऑनलाइन बनाया था। यहाँ पर हमने कोड वगैरह लिखा था और इसे हमने चला करके देखा था ऑनलाइन। लेकिन आज हम इस वीडियो में पूरा प्रैक्टिकल तरीके से देखेंगे, जिसमें हमें ज़रूरत पड़ेगी Arduino Uno board की और एक ब्रेडबोर्ड की ज़रूरत पड़ेगी, एक रजिस्टर की ज़रूरत पड़ेगी और एक LED। जो हमारा रजिस्टर है ये 200 से लेकर के 300 ओम के बीच का होना चाहिए, ठीक है। 200 से 300 ओम के बीच का कोई भी रजिस्टर यूज कर सकते हैं। और यहाँ पर हमें ज़रूरत पड़ेगी दो जंपर वायर की और एक केबल की, जिसके जरिए यहाँ पर हम इसमें प्रोग्राम अपलोड करेंगे इसे डेस्कटॉप या फिर लैपटॉप से कनेक्ट करके। बात समझ में आ गई, ठीक है। केबल का एक साइड जो है ये चला जाएगा सीधे डेस्कटॉप या फिर लैपटॉप में USB से कनेक्ट होगा और दूसरा जो सिरा है ये कनेक्ट होगा आपके आर्डिनो बोर्ड से, जिसके जरिए इसमें प्रोग्राम अपलोड होंगे और यहीं से इसे हम पावर भी देंगे, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर इसे पूरा प्रैक्टिकल देखेंगे। लेकिन इसमें जो कंपोनेंट यूज हो रहे हैं, तो आर्डिनो बोर्ड के बारे में तो हमने पिछले वीडियो में समझ लिया था, ब्रेडबोर्ड के बारे में थोड़ा सा समझते हैं कि ये क्या है और इसकी ज़रूरत हमें क्यों पड़ती है, ठीक है। तो ये ब्रेडबोर्ड बेसिकली कुछ नहीं है कि जब हम आर्डिनो बोर्ड में एक साथ कई सारे कंपोनेंट कनेक्ट करते हैं तो उसे हम ब्रेडबोर्ड से कनेक्ट करते हैं और ब्रेडबोर्ड को हम कनेक्ट करते हैं अपने आर्डिनो बोर्ड से, ठीक है। तो ये बेसिकली इसमें कुछ खास नहीं होता है, मतलब इसमें कोई ऐसा आप सोच रहे होंगे इसमें कोई इलेक्ट्रिसिटी हमें प्रोवाइड करने की ज़रूरत नहीं है और ना ही इसमें कोई बैटरी वगैरह है, कुछ नहीं है। सिंपल यहाँ पर आप समझ लें कि वायर है, ठीक है। चलिए यहाँ पर इसको थोड़ा सा समझते हैं कि ये क्या है, फिर उसके बाद यहाँ पर हम प्रोग्राम की बात करेंगे। तो इसे हम ऑनलाइन ही समझते हैं क्योंकि यहाँ पर हमें ब्रेडबोर्ड भी मिलता है। इसमें यहाँ पर आप सर्च करेंगे इसमें तो ये आपको मिल जाएगा ब्रेडबोर्ड, ठीक है। ये देखिए है। तो अब यहाँ पर हम समझते हैं कि ये ब्रेडबोर्ड में जो कनेक्शन है ये किस तरीके से है और इसकी हमें ज़रूरत एग्जैक्टली क्यों पड़ती है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि ये जो प्लस यानी पॉजिटिव है, ये एक बेसिकली आप इसको समझ लें कि ये एक पूरा वायर पड़ा हुआ है, ठीक है। जैसे मान लेते हैं कि आपके पास दो वायर हैं, जैसे एक ये वायर है और ये एक ये वायर है, ये एक इसमें ये फेज़ है और ये एक ये न्यूट्रल है, ठीक है। और इसमें 220 वोल्ट AC current आ रहा है, ध्यान से समझना। ये दो वायर है, एक फेज़ हो गया और एक न्यूट्रल हो गया और इसमें 220 वोल्ट AC current आ रहा है। अब इसमें आपको 5 बल्ब कनेक्ट करने हैं 100-100 वाट के, ठीक है। जो आपके घरों में नॉर्मली इलेक्ट्रिसिटी होती है तो उसमें आप LED connect करें या बल्ब कनेक्ट करें या कोई फ़ैन वगैरह कनेक्ट करें, कुछ भी। तो यहाँ पर अगर आप इस वायर में कनेक्ट करना चाहते हैं कोई भी इक्विपमेंट, ठीक है, तो उसके लिए यहाँ पर एक तो 20 से हम फेज निकाल लेंगे, एक न्यूट्रल निकाल लेंगे और यहाँ पर हमने एक बल्ब कनेक्ट कर दिया, ठीक है। इसी तरह से यहाँ से फिर से ज़रूरत है तो एक फेज निकाला, एक न्यूट्रल निकाला और यहाँ पर एक और बल्ब कनेक्ट कर दिया। इसी तरह से अगर फ़ैन कनेक्ट करना तो फेज से वायर लिया, न्यूट्रल से लिया और एक फ़ैन को हमने कनेक्ट कर दिया। बात समझ में आ रही है ना। तो इस तरीके से ये वायर ही है, आप समझ लीजिए। यहाँ पर ये जो प्लस है और ये जो माइनस है, यहाँ पर क्या है, ये वायर है, ये पूरा एक सीरीज में है, ठीक है।
यहाँ पर देखिए ये पूरा क्या है, सीरीज में है, प्लस और ये माइनस, ठीक है। तो एग्जाम्पल के लिए अगर ये GND इसको अगर हम यहाँ पर दे देते हैं, जैसे हमने इसको पॉजिटिव में दे दिया, तो यहाँ पर प्लस माइनस साइन का कोई मतलब नहीं है, वो तो बस इंडिकेशन के लिए है। अभी GND यानी इस लाइन को हमने कॉमन कर दिया, बात समझ रहे हो ना, इस लाइन को हमने क्या कर दिया, कॉमन, इसमें हमने GND दे दिया, तो इस पूरी वायर में मतलब इस पूरी लाइन में हर एक पॉइंट पर इसमें GND है, अवेलेबल है। तो अब अगर हमें इस LED को GND देना हो यानी ग्राउंड, तो सिंपली यहाँ से उठा करके कहीं से भी यहाँ पर दे देंगे, ठीक है। तो देखिए GND मिल गया, यहाँ इस पॉइंट से भी दे सकते हैं, किसी भी पॉइंट से दे सकते हैं, क्योंकि इसमें यहाँ पर हमने GND input ले लिया है इस ब्रेडबोर्ड में। तो यहाँ पर आप कंफ्यूज तो नहीं हो रहे होंगे, समझ में आ रहा होगा। देखिए अभी हम स्टार्ट सिमुलेशन करेंगे तो अभी भी हमारी LED जो है ये ऑन ऑफ हो रही है। हाँ, कभी ये चीज़ का ध्यान रखना, पता चले कि आपने GND दिया है प्लस वाले लाइन में, ठीक है, और आपने इसको कनेक्ट कर दिया माइनस वाले में, तो अब अगर आप स्टार्ट करेंगे तो ये काम नहीं करेगा, क्योंकि यहाँ पर इस लाइन में आपने करंट दिया है यानी ग्राउंड दिया है, लेकिन इस लाइन में तो कुछ नहीं है ना, तो ये चीज़ का ध्यान रखना है। तो यहाँ पर I think आप समझ पा रहे होंगे। तो कहने का मतलब सीधा है कि ये जो लाइन है ये पूरा शॉर्ट है, मतलब पूरा एक सीरीज में है, और ये दूसरी लाइन अलग सीरीज में है। दूसरी वाली जो लाइन है ये क्या है, अलग सीरीज में है। और इसी तरह से यहाँ पर भी है, ये प्लस आपकी ये पूरी अलग सीरीज में है, और ये जो माइनस यानी ये भी आपकी पूरी एक अलग सीरीज में है। क्लियर है। और अगर मान लेते हैं कि बहुत सारे कंपोनेंट आप कनेक्ट कर रहे हैं जिसमें बहुत सारे ग्राउंड की जरूरत है, तो यहाँ पर GND हमने इसको दे दिया, ये GND पूरा कॉमन हो गया, इसमें ग्राउंड मिल रहा है कि नहीं। और यहाँ से हमने उठाया, ठीक है, इसको देखिए वायर को हम ऐसे क्लिक करते हुए इस तरीके से भी ले जा सकते हैं, ठीक है। तो ये यहाँ से हम ऐसे ले गए क्लिक करते हुए, और यहाँ पर भी दे दिया, ठीक है, ये ऐसे दे दिया यहाँ पर। तो अभी क्या हुआ कि इस प्लस वाली लाइन में यानी इस वाली लाइन में और इस वाली लाइन में दोनों में GND है। अब अगर हम इस पॉइंट को यहाँ से भी कनेक्ट करते हैं तब भी ये हमारी LED जो है ये ऑन रहेगी। देखिए यहाँ पर ये LED on हो रही है, बात समझ में आ गई, ठीक है। तो इसमें कोई कंफ्यूजन वाली बात नहीं है, ये वाली लाइन और ये चारों सेपरेट होती हैं। क्लियर है, इसको हम डिलीट कर देते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आपको समझ में आ गई, ये प्लस माइनस प्लस माइनस, ये चारों लाइनें क्लियर हो गई, ये चारों लाइनें अलग अलग सेपरेट हैं। अब इसमें प्लस वाले में हम GND दें या कुछ भी दें उससे फ़र्क नहीं पड़ता। जैसे हमने पिन नंबर 12 का कनेक्शन दे दिया नेगेटिव वाले में, तो अब क्या होगा कि आप ऐसा समझ सकते हैं कि जितने भी इक्विपमेंट हम पिन नंबर 12 पे कनेक्ट करना चाहते थे वो हम इस लाइन में कहीं से भी कनेक्ट कर सकते हैं। बात समझ रहे हो ना, तो ये चीज़ होती है। तो यहाँ पर इसको जैसे हमने पॉजिटिव में दे दिया या फिर इसको डिलीट करते हैं, इस LED यहाँ पर इस वायर को भी डिलीट करते हैं, ठीक है। हमने पिन नंबर 2 का कनेक्शन दे दिया यहाँ पर पॉजिटिव में, और GND से वायर निकाला और इसको हमने दे दिया यहाँ पर देखिए ग्राउंड में, ठीक है, मतलब माइनस में दे दिया। तो अभी क्या है कि अगर इस LED को हम कनेक्ट करना चाहें तो हम यहाँ पर इस लाइन से कहीं से भी उठा लेंगे तो हमें क्या मिलेगा, पिन नंबर 2 का कनेक्शन। तो पिन नंबर 2 का कनेक्शन मिल गया जो कि रजिस्टर में दे दिया, रजिस्टर से उठाया यहाँ पर एनोड में दे दिया, क्लियर है। और यहाँ से हमने ग्राउंड से उठाया यानी नेगेटिव से, और ये हमने दे दिया LED के कैथोड को, क्लियर है। अभी भी यहाँ पर हमारा LED proper काम करेगा, जो कि ब्रेडबोर्ड जो है ये कनेक्ट है आर्डिनो से, और यहाँ पर LED जो है ये हमारी कनेक्ट है ब्रेडबोर्ड से। क्लियर है? तो यहाँ पर आप समझ रहे होंगे। अब बची यहाँ पर A B C D E F G, ठीक है, मतलब ये जो हमारी बीच वाली लाइनें हैं इनके बारे में समझते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये जो प्लस और माइनस है ये आपका क्या है, ये वर्टिकली सीरीज में है, मतलब वर्टिकली सीरीज में है, जबकि ये जो A B C D मतलब ये वाले अंदर के लाइनें हैं ये हॉरिजॉन्टली सीरीज में है। यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर ये लाइन नंबर 30 मतलब A B C D नीचे भी लिखा हुआ है, तो ये 30, तो ये क्या है, ये वर्टिकली सीरीज में है और ये वर्टिकली सीरीज में है, यहाँ पर ये वर्टिकल सीरीज में है। बात समझ रहे हो ना आप? यहाँ पर देख सकते हैं ये वर्टिकल सीरीज में है। तो अब यहाँ पर कनेक्ट करते हैं इसको, वापस से सारे वायर डिलीट करते हैं, यहाँ से भी आपको कनेक्शन करके दिखाते हैं। ब्रेडबोर्ड को आप अच्छे से समझ लें, ठीक है, ताकि कभी भी कोई कंफ्यूजन या दिक्कत ना हो, ठीक है। तो जैसे अभी हमने क्या किया कि पिन नंबर 2 से कनेक्शन दे दिया यहाँ पर ए में, मतलब इसमें दे दिया, ठीक है, और GND का जो कनेक्शन है वो हमने दे दिया मान लेते हैं 22 से यहाँ से। तो अभी क्या होगा कि ये दोनों अलग हैं। अब यहाँ पर इस 22 यानी 22 इस वाली लाइन में, इसमें कहीं से भी आप लेंगे तो इसमें आपको GND यानी कि ग्राउंड मिलेगा। तो ये ग्राउंड हमने यहाँ से उठा के इसको दे दिया, ठीक है, समझ रहे हो ना। तो ये ग्राउंड दे दिया, बीच से हम डबल क्लिक करके इसे बाद में भी जो है यहाँ से ऐसे रोटेट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये रोटेट कर दिया, तो ये हमने दे दिया यहाँ से इसको ग्राउंड, और ये हमारा है रजिस्टर। तो यहाँ से यह जो हमारी ये वाली लाइन है 30 वाली, इसमें पिन नंबर 2 का करंट मिलेगा। तो यहाँ से हमने 2 से उठाया और दे दिया किसको, रजिस्टर को, और रजिस्टर को कनेक्ट कर दिया यहाँ पर एनोड से, ठीक है। अब यहाँ पर इसे स्टार्ट सिमुलेशन करते हैं तो देखिए अभी भी हमारी LED proper काम कर रही है, ठीक है। तो ये चीज़ है। हाँ, अब अगर आप सोच रहे होंगे यहाँ पर देखिए इसको लेके आप कंफ्यूज बिल्कुल ना हो, वो क्या चीज़ है, वो ये चीज़ है कि यहाँ पर इस तरीके से ये पूरी इस तरीके से नहीं वर्टिकली सीरीज में है। तो अगर आपने मान लेते हैं पिन नंबर 2 का दे दिया 30 में, तो अब आप सोचें कि आपका पूरा इस लाइन में मतलब कहीं से भी आप कनेक्शन इसका कर देंगे ऐसे, तो ये गलत है, ठीक है। मतलब गलत क्या, मतलब ये काम नहीं करेगा। और अगर आप इसको ऐसे कनेक्ट कर देते हैं, एक सेकेंड, जैसे यहाँ से आपने GND भी उठाया और इसी 30 में दे दिया, तो अभी ये दोनों वायर क्या हो गए, आपस में टच हो गए, ठीक है। दोनों आपस में क्या हुआ, GND और पिन नंबर 2 ये दोनों ही आपस में यहाँ पर टच हो जाएंगे, शॉर्ट हो जाएगा। बात समझ में आई, यहाँ पर शॉर्ट सर्किट हो जाएगा। क्लियर है? तो ये इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। और इसी तरह से यहाँ पर ये वर्टिकली शॉर्ट है, यहाँ पर ये आपकी कितनी पिन है, 5 पॉइंट है, और इस तरह से ये 5 पॉइंट है, ये अलग हैं और ये अलग है, ये दोनों अलग अलग हैं, ठीक है। हाँ, अगर आप ये चाहते हैं कि इन दोनों को ऐड करना चाहते हैं, मतलब पूरी सीरीज में इसको बनाना चाहते हैं, तो बीच में जैसे हमने एक वायर ले लिया इस पॉइंट से और इस पॉइंट तक, तो अभी क्या हुआ, अभी ये पूरा सीरीज में है, ठीक है। मतलब ये लाइन नंबर 20 जो है ये वर्टिकली पूरी तरीके से शॉर्ट हो गई, क्योंकि यहाँ से एक वायर उठा के हमने यहाँ पर कनेक्ट कर दिया है। तो I think यहाँ पर ब्रेडबोर्ड आपको समझ में आ गया होगा। तो अब यहाँ पर इस LED को हम कनेक्ट करते हैं इसमें किसी भी पॉइंट से, और एक काम करते हैं कि इसको देखिए ये आपका क्या है, एनोड है, ये कैथोड है, तो इसको रोटेट करना चाहें तो यहाँ से फ्लिप भी कर सकते हैं। तो देखिए अभी इधर साइड में एनोड हो गया और ये आपका कैथोड हो गया। तो यहाँ पर हम इसको रखते हैं, ये हो गया आपका एनोड। यहाँ पर लाइन नंबर 6 जो है ये एनोड में ऑटोमेटिक कनेक्ट हो गया बिना वायर के, देखिए ये कनेक्ट हो गया, और ये आपका कैथोड है। तो हम क्या करते हैं कि यहाँ से उठाते हैं GND, ठीक है, यहाँ से GND लिया और ये दे दिया नेगेटिव में यहाँ पर, ठीक है।
और ये वाली जो पिन है ये अभी कहीं नहीं कनेक्ट है, ध्यान रखना, ठीक है। इसमें जो दो पिन्स हैं तो इसका जो एनोड साइड है ये एनोड साइड हमने कनेक्ट कर दिया लाइन नंबर 6 में, और इसका ये जो कैथोड है ये हमने कनेक्ट कर दिया यहाँ से। यहाँ से क्यों, देखिए ये कनेक्ट यहीं से है। एक चीज़ इसको थोड़ा सेपरेट कर देते हैं ताकि आप कंफ्यूज ना हो। देखिए ये हम बाहर ले जा करके और फिर ऐसे कनेक्ट करते हैं, ये देखिए, ठीक है। तो ये अभी हमारा GND से कनेक्ट है, ये GND से कनेक्ट हो गया, और कैथोड एनोड जो है ये यहाँ से कनेक्ट है। तो अब क्या निकालते हैं यहाँ से पिन नंबर 2 से, और इस लाइन में यहाँ पर सीधे दे देते हैं यहाँ पर, और बीच में हमें क्या देना है, रजिस्टर। तो बीच में यहाँ पर हम रजिस्टर से इसका कनेक्शन कर देते हैं, इसको रोटेट करते हैं तो ये देखिए रोटेट हो गया और ये दे दिया हमने, ठीक है। तो अभी यहाँ पर आप देखेंगे कि ये कनेक्ट है, ठीक है। ये यहाँ पर करंट आ रहा है पिन नंबर 2 से 5 वोल्ट, और यहाँ से ये रजिस्टर से होते हुए फिर इस सीरीज में आ रहा है एनोड में। अब अगर हम स्टार्ट करेंगे तो यहाँ पर हमारा प्रोग्राम स्टार्ट होगा और आप देखेंगे LED जो है ये हमारी ऑन ऑफ हो रही है। बात समझ में आई, ठीक है। तो इस तरीके से हम रजिस्टर से इस तरह से कनेक्शन दे सकते हैं। तो ये चीज़ है। अब बिल्कुल यही सेम चीज़ हम यूज़ करेंगे यहाँ पर फिजिकली। तो चलिए अब चलते हैं यहाँ पर कैमरे की तरफ और यहाँ पर ये कनेक्शन करते हैं और फिर कोडिंग करेंगे, ठीक है। कोडिंग जो है देखिए हमारी यही वाली काम करेगी। तो यहाँ पर पहले तो हम कनेक्शन कर लेते हैं, फिर उसके बाद कोडिंग करके और इस कोड को अपलोड करके आपको पूरा प्रैक्टिकली यहाँ पर दिखाते हैं। तो चलते हैं कैमरे की तरफ। तो यहाँ पर जैसा कि हमने बताया हमें ज़रूरत पड़ेगी एक आर्डिनो बोर्ड की, जो कि ये रहा, एक ब्रेडबोर्ड की, यहाँ पर एक LED और ये यहाँ पर हमारा रजिस्टर और दो जंपर वायर और एक यहाँ पर हमें केबल की ज़रूरत पड़ेगी जिसे हम कनेक्ट करेंगे। तो इसे हम साइड में रखते हैं अभी और इसका यहाँ पर हम कनेक्शन करते हैं। तो देखिए ये जो LED है इसमें हम पॉजिटिव और नेगेटिव कैसे पहचाने, वहाँ पर ऑनलाइन तो हमने देख लिया था कि लिख के आ रहा था। तो देखिए यहाँ पर ये जो LED है इसमें आप देखेंगे कि एक लेग इसकी जो है ये यहाँ पर ये थोड़ा सा बड़ी है, लंबी है, तो ये हमारी हो जाएगी पॉजिटिव, ठीक है, यानी कि एनोड। और ये जो छोटी लेग है ये होती है हमारी कैथोड, क्लियर है। तो ये क्या है, एनोड है, यानी कि पॉजिटिव है, ठीक है। तो यहाँ पर हम इसे कनेक्ट करते हैं ब्रेडबोर्ड में। तो यहाँ पर देखिए ये जो छोटी वाली लेग है, ठीक है, ये जो छोटी वाली लेग है इसे हम कनेक्ट करते हैं यहाँ पर ब्रेडबोर्ड में नेगेटिव में, ठीक है। ये जो सीरीज में होता है ना, हमने आपको बताया था ये पूरी लाइन सीरीज में है, तो ये हमने कनेक्ट कर लिया नेगेटिव और ये हमने कनेक्ट कर दिया, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये देखिए ये हमारा क्या है, ग्राउंड है, और ये हमारा क्या है, पॉजिटिव है, ठीक है। अब यहाँ पर हम देते हैं रजिस्टर, रजिस्टर की जरूरत पड़ेगी। रजिस्टर जो होता है ये हम पॉजिटिव या नेगेटिव किसी भी साइड में यूज कर सकते हैं, लेकिन हम ज़्यादातर पॉजिटिव में ही यूज करते हैं। क्यों, इसके बारे में आगे हम बताएंगे आपको, ठीक है। तो हम इसका भी कनेक्शन कर लेते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर हमने रजिस्टर को भी कनेक्ट कर दिया। यहाँ पर आप देखेंगे अब इस लाइन में कहीं भी हम ग्राउंड दे देंगे और इस वाले पॉइंट में यहाँ पर हम दे देंगे पॉजिटिव, ठीक है। तो यहाँ पर हम देंगे पिन नंबर 2 से, क्योंकि कोडिंग हमने उसी हिसाब से रखी है, तो ये हमने दे दिया यहाँ पर पिन नंबर 2 के साथ। तो ये यहाँ पर हमने कनेक्ट कर दिया, आप इसको देख लें अच्छी तरीके से, ठीक है। और अब यहाँ पर जो रेड वाला वायर है इसे हम कनेक्ट करते हैं आर्डिनो बोर्ड में पिन नंबर 2 पे, ठीक है। पिन नंबर 2 पे 0, 1 एंड 2, ठीक है। तो ये हमने कनेक्ट कर दिया पिन नंबर 2 के साथ में। इसको इधर रखते हैं और यहाँ पर निकालते हैं इससे ग्राउंड। तो यहाँ पर ये ग्राउंड हमने ले लिया, तो ये हमने ग्राउंड लिया और ग्राउंड को हमने कनेक्ट कर दिया कहीं भी, जैसे हमने यहाँ से कनेक्ट कर दिया तो आपको पता है कि ये पूरा सीरीज में है, तो ये आपका पूरा कनेक्शन रेडी है, ठीक है, LED का ये आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर हमें जो है इसे कनेक्ट करना है कंप्यूटर से। तो ये यहाँ पर हमने इसमें केबल लगा दी, ठीक है, इसे आप देख करके लगाएं। ये हमने इंजेक्ट कर दी। और अब इसे हम कनेक्ट करेंगे, इसका जो दूसरा साइड है ये हमारा कनेक्ट होगा कंप्यूटर से। तो यहाँ पर इसे हम कंप्यूटर से कनेक्ट करते हैं। तो इसे हमने जैसे ही कंप्यूटर से कनेक्ट किया तो यहाँ पर आप देखेंगे इसमें जो लाइट है यहाँ पर ये ऑन हो रही है, ठीक है। यहाँ पर ये लाइट हमारी ऑन हो गई है। और अब यहाँ पर हम इसमें प्रोग्राम को अपलोड करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन की तरफ और यहाँ पर हम आर्डिनो IDE जो कि हमने सॉफ्टवेयर पिछले वीडियो में डाउनलोड इंस्टॉल किया था, यहाँ पर इसका यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर हमने सॉफ्टवेयर को जो है ओपन कर लिया है। अब यहाँ पर हमें क्या करना है, वही कोड लिखना है, ठीक है। तो ये कोड हमारा जो है ये ऑलरेडी यहाँ पर लिखा है और यही सेम कोड हमारा काम करेगा। तो यहाँ पर इसको हम कर लेते हैं कॉपी, ठीक है। यहाँ से हमने इस कोड को कॉपी कर लिया। अब चूंकि यहाँ पर कोड में हमने पिन नंबर 2 ही लगाया है और यहाँ पर हमने कनेक्शन में भी पिन नंबर 2 से ही कनेक्शन किया है, आप देख सकते हैं। तो उसके लिए हमें यही कोड की ज़रूरत पड़ेगी और यहाँ पर इस कोड को हटा के इसको हम कर देते हैं पेस्ट, ठीक है। इसकी जगह इसको पेस्ट कर दिया। तो आप कोड देख सकते हैं, पिन नंबर 2 को हमने आउटपुट मोड में रखा है, डिजिटल राइट यहाँ पर पिन नंबर 2 को हमने 1 यानी हाई कर दिया और यहाँ पर पिन नंबर 2 को लो कर दिया और बीच में यहाँ पर हमने 300 मिली सेकेंड का डिले दिया है। अगर आप इस डिले को घटाना बढ़ाना चाहते हैं, जैसे हमने इसको कर दिया 500, ठीक है, इसको हमने कर दिया 500, क्लियर है। तो ये हमने चेंजेस कर दिए। अब इतना करने के बाद अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अपना हमारा जो कोड है ये रेडी है और हमने आर्डिनो बोर्ड को कंप्यूटर से कनेक्ट करके रखा है, लेकिन अभी हमारे सॉफ्टवेयर से और हमारा जो बोर्ड का कनेक्शन है ये नहीं बना है। उसके लिए हमें जाना है टूल्स में, ठीक है। हालांकि यहाँ पर भी हमें ऑप्शन मिल जाता है, फिलहाल हमें जाना है टूल्स में और बोर्ड में जा करके यहाँ से हमें सेलेक्ट करना है आर्डिनो यूनो, ठीक है। आर्डिनो यूनो ये वाला यहाँ पर आप देख सकते हैं, आपका जो भी बोर्ड है वो सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर ये आर्डिनो यूनो है तो इसको हमने बोर्ड सेलेक्ट कर लिया। बोर्ड सेलेक्ट करने के बाद, ठीक है, यहाँ पर आप देखेंगे बोर्ड हमारा सेलेक्ट है आर्डिनो यूनो और यहाँ पर हमें पोर्ट सेलेक्ट करना है। पोर्ट का मतलब ये कि हमारा जो USB जो हमारा बोर्ड लगा हुआ है ये कौन से पोर्ट पर है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे में COM5 में है, तो यहाँ पर हम COM5 इससे सेलेक्ट करेंगे। आप में जो भी हो, अगर 5 में नहीं काम करता है तो आप 4 या 3 में भी ट्राई कर सकते हैं। फिलहाल यहाँ पर हमारा 5 में है तो इसको हम सेलेक्ट करते हैं, तो ये हमारा यहाँ पर ओके है। तो ये हमारा आर्डिनो यूनो ऊपर आप देख सकते हैं लिख के आ गया, यानी कि हमारा बोर्ड जो है ये इसके साथ कनेक्ट है। एक बार और इसे हम चेक करते हैं, उसके लिए यहाँ से हमें कंपाइल करना, वेरीफाई, यानी कि इस प्रोग्राम को यहाँ से हम कंपाइल करते हैं या फिर डिबग करते हैं, ठीक है। डिबग का मतलब अगर इसमें कोई एरर होगी, कोई गलती होगी तो यहाँ पर एरर आएगी। तो फिलहाल यहाँ से इसे हमें वेरीफाई करना है, यानी कंपाइल। जैसे ही हम वेरीफाई करेंगे तो यहाँ पर आप नीचे देख सकते हैं डन कंपाइलिंग, ठीक है। डन कंपाइलिंग यानी कि हमारा प्रोग्राम ओके है। अब इसे हम अपलोड कर सकते हैं। और अगर इसमें कोई एरर होगी, एग्जाम्पल के लिए यहाँ से हमने ये टर्मिनेटर हटा दिया, सेमीकॉलन हटा दिया, तो अब अगर इसे हम वेरीफाई करेंगे तो यहाँ पर हमें एरर देखने को मिलेगी। क्लियर है, यहाँ पर आप एरर देख भी सकते हैं नीचे यहाँ पर एरर क्या बता रहा है, ठीक है। फिलहाल यहाँ पर इसे वापस हम सही करते हैं। यहाँ पर हमने सेमीकॉलन लगाया, फिर से एक बार वेरीफाई करते हैं तो देखिए डन कंपाइलिंग ओके है। अब सिंपली इसे हमें अपलोड कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पर अपलोड करने के लिए सिंपल सा ये बटन है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे और हमारा जो प्रोग्राम है अपलोड हो जाएगा। और यहाँ पर अपलोडिंग चल रही है और डन अपलोडिंग। यहाँ पर जब कोड अपलोड हो रहा था उस टाइम आपने देखा होगा कि TX और RX वाली जो LED थी ये ऑन ऑफ हुई थी, ठीक है। क्योंकि जो TX RX का मतलब जब हमारा डेटा इसमें कुछ भी हम अपलोड करते हैं तो यहाँ पर सीरियल कम्युनिकेशन हमारा स्टार्ट होता है, जिससे TX RX वाली पिन जो है ये ऑन होती है। अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा कोड प्रॉपर काम कर रहा है। ये LED जो है हमारी ये 0.5 सेकेंड के बाद में ऑन ऑफ ऑन ऑफ हो रही है। क्लियर है? तो ये है। अगर इसमें हम कोड चेंज करना चाहें, जैसे यहाँ पर हमने कर दिया 1000, मतलब टाइमिंग इसकी बढ़ा दी डिले की, ठीक है। तो यहाँ पर हमने लगाया 10, ठीक है, यानी कि 1000 मिली सेकेंड। एक बार इसको फिर से वेरीफाई करते हैं और यहाँ पर फिर से अपलोड करते हैं। अभी ये चूंकि हमारा बोर्ड जो है ये डायरेक्टली कनेक्ट है तो यहाँ पर ये अभी कोड वापस से एक बार फिर से अपलोड हुआ और आप देखेंगे अभी जो डिले है वो बढ़ चुका है, ठीक है। यहाँ पर 1 सेकेंड का हो गया। यहाँ पर आप ये LED देख सकते हैं ऑन ऑफ हो रही है। और अगर हम इसकी टाइमिंग कम कर देते हैं, यहाँ पर हमने इसकी टाइमिंग कर दी 100 मिली सेकेंड, जो कि काफ़ी कम होती है, ठीक है। तो यहाँ पर LED जो है ये हमारी काफ़ी स्पीड से ऑन ऑफ होगी। तो एक बार इसे फिर से वेरीफाई करते हैं और यहाँ पर हमने इसे फिर से अपलोड कर दिया, तो ये हमने अपलोड किया। अब आप देखेंगे LED जो है ये काफ़ी स्पीड से यहाँ पर जो है ब्लिंक हो रही है। क्लियर है? और एक चीज़, जब यहाँ पर हम इसमें प्रोग्राम को अपलोड कर देते हैं और उसके बाद अगर हमें उसमें उस प्रोग्राम को डिलीट करना हो तो डिलीट वगैरह कुछ नहीं किया जाता। सीधे अगर दूसरा प्रोग्राम अगर आप अपलोड करते हैं, जैसे आपने देखा कि हमने इसमें अभी 3 प्रोग्राम अपलोड किए एक एक करके। पहले हमने डिले कुछ कम दिया था, फिर ज़्यादा किया और फिर कम कर दिया। तो ये 3 अलग अलग प्रोग्राम थे आर्डिनो बोर्ड के लिए। लेकिन लास्ट टाइम जो हमने प्रोग्राम अपलोड किया है इस बोर्ड में हमारा सिर्फ वही प्रोग्राम है। क्लियर है? जो लास्ट टाइम हमने अपलोड किया वही प्रोग्राम इसमें है और जो पुराने प्रोग्राम है वो ऑटोमेटिक डिलीट हो जाते हैं। क्लियर है? अभी यहाँ पर अगर हम इस केबल को निकाल दें यहाँ से, तो यहाँ से पावर मिलना इसको बंद हो जाएगी। इस वजह से क्या होगा कि ये हमारा प्रोग्राम काम करना बंद कर देगा। लेकिन अगर इसे हम पावर एक्सटर्नली देते हैं किसी बैटरी वगैरह से, तो तब भी ये काम करेगा। देखिए यहाँ पर इसे हमने अनप्लग कर दिया कंप्यूटर से, लेकिन इसमें प्रोग्राम जो है ये ऑलरेडी अपलोडेड है। तो अगर हम इसे एक्सटर्नल पावर दे करके, यानी इस तरह से बैटरी से पावर दे दें, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये बैटरी है, ठीक है, इस बैटरी से हम यहाँ पर पावर देने वाले हैं, ठीक है। बैटरी जो है ये 9 वोल्ट की है, जैसा कि हमने बताया कि 7 से 12 वोल्ट के बीच में कोई भी दे सकते हैं। तो यहाँ पर हम इसमें 9 वोल्ट का करंट देते हैं, तो ये हमने दिया। तो जैसे ही यहाँ पर हम इसमें पावर देंगे तो आप देखेंगे हमारा प्रोग्राम काम कर रहा है, जो कि अभी कंप्यूटर से ये बोर्ड हमारा कनेक्ट नहीं है। आप देख सकते हैं बैटरी से यहाँ पर हमने इसको पावर दी है। क्लियर है? तो I think यहाँ पर आपको ये समझ में आ गया होगा सिंपल LED blinking program. इसके जो कनेक्शन है वो हमने आपको बता दिए हैं, पिछले वीडियो में भी हमने आपको ऑनलाइन प्रैक्टिकल दिखाया था, ठीक है। सारी चीज़ें हम समझ चुके हैं, आर्डिनो बोर्ड क्या है, ब्रेडबोर्ड क्या है, और बाकी जो चीज़ें रह गई हैं वो धीरे धीरे करके आपको समझ में आती रहेंगी। एकदम से आप दिमाग में प्रेशर ना लें कि ये चीज़ क्या है वो चीज़ क्या है। जितना अभी हमने आपको बताया है उतना आप अच्छी तरीके से समझ लें, छोड़ेंगे यहाँ पर हम कुछ नहीं, ठीक है। हर एक चीज़ को हम डिटेल में कवर करेंगे, लेकिन समय आने पर, ठीक है। जब हमें लगेगा कि हाँ अब इस चीज़ को बताना चाहिए तब उस चीज़ को बताएंगे। तो फिलहाल यहाँ पर इस वीडियो में हमने सिंपल LED blinking program देखा और अगली वीडियो में हम 2 से 3 LED यानी मल्टीपल LED का यूज करके प्रोग्राम बनाएंगे। जिस तरह से ट्रैफिक सिग्नल पर होता है, ट्रैफिक लाइट का प्रोग्राम बनाएंगे, ठीक है। ट्रैफिक लाइट में क्या होता है कि रेड फिर ग्रीन फिर येलो, इस तरह से लाइट जो ऑन ऑफ होती है उस पर बेस्ड एक प्रोग्राम बनाएंगे अगली वीडियो में। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Okay, so thanks for watching this video.